हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे स्पोकन english क्लासेस में, फ्री स्पोकन english क्लासेस में। आज का हमारा टॉपिक उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना कि TENSE है, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को पिछले वीडियोस में जो सिंपल सेंटेंसेस बताए थे, आप सभी ने सभी वीडियोस ध्यान से देखे होंगे और मैंने उसमें कुछ प्रैक्टिस के लिए आपको कुछ वर्क दिया था, जो भी मैंने दिया था वो सभी आप लोगों ने किया होगा। और आज का जो हमारा टॉपिक है वह है modal verb. Modal verb हमें सीखना, कैसे सीखना है, कहाँ यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है, आज हम वो बताएंगे। और ये टॉपिक आपकी english को, english के फाउंडेशन को मजबूत करेगा। तो आज का टॉपिक बहुत इम्पॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा, हर एक इंस्ट्रक्चर को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि मैंने आज भी आप लोगों के लिए कुछ इंस्ट्रक्चर बनाए हैं। क्योंकि गाइज इंस्ट्रक्चर से रीड करना, पढ़ना और उसे प्रैक्टिस करना बहुत इजी हो जाता है। हम आप लोगों के लिए, जैसा कि मेरे चैनल में मेंशन है, हम आपको इजी वे में english सिखाएंगे। तो फ्री स्पोकन क्लासेस में हम आपका फिर से स्वागत करते हैं। चलिए अब हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक हम पहले ही आपको बता चुके हैं, modal verb है। Modal verb क्या होती है? Modal verb को हमने फोर ग्रुप्स में डिवाइड किया हुआ है। Modal verb को हमने फोर ग्रुप्स में डिवाइड किया हुआ है। फर्स्ट ग्रुप में आता है can, could, will be, able to. Can, could, will be, able to, ये आपका फर्स्ट ग्रुप में आता है। सेकेंड ग्रुप में आता है should, must, ought to. Second group में should, must, ought to. Third group हमारा होता है has have to, had to, will have to. Has have to, had to, will have to. Fourth group जो हमारा होता है उसमें होता है used to, need to, dare to. Use to, need to, dare to. हम कोशिश करेंगे आज को, आज आपको दो ग्रुप कंप्लीट करवा दें, फर्स्ट एंड सेकंड ग्रुप, ठीक है। तो ध्यान से सुनिएगा, हर एक चीज़ को ध्यान से समझिएगा। कैन सभी को पता है क्या होता है। फर्स्ट ग्रुप में फर्स्ट होता है हमारा modal verb can. Can एक पावर, आपके पावर को, एबिलिटी को, कैपेसिटी को शो करता है। तो आपका पावर, एबिलिटी, कैपेसिटी शो करना कैन में आएगा। मतलब आप कुछ काम कर सकते हैं, कुछ काम करने के काबिल हैं, योग्य हैं, सक्षम हैं, उसमें हम आपको, आप हम, आप उसमें कैन का यूज़ करेंगे। क्या यूज़ करेंगे? कैन यूज़ करेंगे। जैसे हम लोग बोलते हैं ना, मैं यह काम कर सकता हूँ, मैं यह काम कर सकता हूँ, तो क्या होगा? I can do this work. क्या होगा? I can do this work. मैं यह काम कर सकता हूँ, I can do this work. देखिए इसमें स्ट्रक्चर मैंने मेंशन किया हुआ है, फर्स्ट सब्जेक्ट, फिर कैन, वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट। तो आई हमारा सब्जेक्ट है। देखिए गाइस, आई हमारा सब्जेक्ट है, आई, फिर है कैन डू दिस वर्क आपका हो जाएगा object. I can do this work. Okay, ये हो जाएगा I can do this work. ऐसे ही हम बोलेंगे वह अंग्रेजी बोल सकता है, वह अंग्रेजी बोल सकता है, तो वह के लिए आई की जगह पे सब्जेक्ट आ जाएगा he, he can speak English, he can speak English. यहाँ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगेगी। वह पेन से लिख सकता है, वह पेन से लिख सकता है, क्या लिखेंगे? He can write with a pen, he can write with a pen. आप महान बन सकते हैं, आप महान बन सकते हैं, यू कैन बी ग्रेट। आप महान बन सकते हैं, बन सकते हैं, बनना मतलब be, you can be great. Guys अभी हम लोगों ने कैन की मीनिंग देखी। कैन सकता है, काबिल हूँ या सक्षम हूँ या योग्य हूँ, ये होती है मीनिंग उसकी। अभी हम लोग कुड की मीनिंग देखेंगे। कुड की मीनिंग होती है सका, पाया, पाई, सके, ठीक है। तो विद्यार्थी स्कूल से घर आ सके, विद्यार्थी स्कूल से घर आ सके, इसकी मीनिंग हम लोग सेंटेंस को इस, अ, बनाएंगे। Students could come home from school, students could come home from school, विद्यार्थी स्कूल से घर आ सके। तुम जा सके, यू कुड गो, तुम आ सके, यू कुड कम।
तुम समय पे आ सके, you could come on, come in time. वह नल खोल सका, he could turn on the tap. ये आपके कुड के सेंटेंस है। अब हम लोग देखेंगे will be able to. Will be able to हम लोग यूज़ करते हैं सकेगा, पाएगा की मीनिंग में। जैसे मैं वहाँ जा सकूँगा या जा पाऊँगा, I will be able to go there. I will be able to go there. तुम ये कर सकोगे या तुम ये कर पाओगे, you will be able to do this. You will be able to do this. तुम वहाँ जा सकते सकोगे, you will be able to go there. तुम यह लिख सकते हो, यू तुम वह तुम यह लिख सकोगे, you will be able to write this. ये हमारे फर्स्ट ग्रुप के थे। फर्स्ट ग्रुप में can, could, will be able to आता है। थ्री modals हैं, can, could, will be able to. Can की मीनिंग होगी सकता है, काबिल है, योग्य है, सक्षम है, कुछ भी वर्क करने में हंड्रेड परसेंट सक्षम है, उसमें हम लोग कैन यूज़ करेंगे। कुड को हम पास्ट के लिए यूज़ करेंगे, सका, सके के यूज़ में। विल बी एबल टू कुछ कर सकेंगे, कर पाएंगे, सक्षम है कुछ करने के, कर सकेंगे फ्यूचर में, तो उसके लिए हम लोग विल बी एबल टू का यूज़ करेंगे। अब नेक्स्ट है हमारा second group, should, must, ought to. Second group में आता है should, must, ought to. Should की मीनिंग सभी लोग जानते हैं, चाहिए की मीनिंग देता है। शुड की मीनिंग जो होती है वो चाहिए की मीनिंग आती है इसमें। इसमें हम लोग किसी को सलाह देते हैं या उपदेश देते हैं या किसी कर्तव्य का बोध कराने के लिए हम लोग शुड का यूज़ करते हैं। शुड की मीनिंग चाहिए की अर्थ में होती है। जैसे उसे पढ़ना चाहिए, he should write, he should write. Guys हमने इंस्ट्रक्चर लिख दिया है, इंस्ट्रक्चर को हम बार बार नहीं समझाएंगे, आप लोग समझ सकते हैं। ही सब्जेक्ट होगा, शुड हमारी हेल्पिंग वर्ब, modal verb होगी, वी वन वर्ब होता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग रही है, उसके बाद हम ऑब्जेक्ट लिखेंगे, ठीक है। ही शुड रीड, वो उसे पढ़ना चाहिए, ही शुड रीड. आपको सुबह में टहलना चाहिए, you should walk in the morning, you should walk in the morning.
आपको सवेरे जल्दी उठना चाहिए। आपको सवेरे जल्दी उठना चाहिए। You should get up early in the morning. You should get up early in the morning. हमें गरीबों की मदद करनी चाहिए। You we should help the poor. We should help the poor. हमें ईमानदार बनना चाहिए। We should be honest. We should be honest. ऐसे ही आपका मस्ट है। मस्ट भी चाहिए की मीनिंग देता है, लेकिन ये मस्ट होता है जैसे हंड्रेड परसेंट, मतलब ज़रूर, अवश्य चाहिए, अवश्य चाहिए। जोरदार, जैसे हम लोग ना जोर लगा के कोई सलाह देते हैं, अवश्य तुम्हें ये करना चाहिए, उसके लिए मस्ट का यूज़ करते हैं। जैसे इसकी एग्जाम्पल है, आपको यह दवा अवश्य लेनी चाहिए। हम लोग किसी को सलाह देते हैं ना, आपको यह दवा अवश्य लेनी चाहिए, तो यहाँ पे मस्ट यूज़ होगा, शुड यूज़ नहीं होगा। चाहिए में मस्ट यूज़ होगा क्योंकि अवश्य करनी चाहिए, हमें ये काम अवश्य करना चाहिए। आपको यह दवा अवश्य लेनी चाहिए। You must take this medicine. You must take this medicine. तुम्हें वहाँ अवश्य जाना चाहिए। You must go there. तुम्हें वहाँ अवश्य जाना चाहिए। You must go there. आपको यह काम अवश्य करना चाहिए। You must do this work. You must do this work. हमें प्रतिदिन व्यायाम अवश्य करना चाहिए। हमें प्रतिदिन व्यायाम अवश्य करनी चाहिए। We must take exercise every day. We must take exercise every day. हमें समयनिष्ठ अवश्य होना चाहिए। हम कहते हैं ना कि हमें समय के पाबंद होना चाहिए, तो we must be punctual. We must be punctual. ये हमारा मस्ट के sentences थे। Sentences ध्यान से सुनिएगा गाइस, sentences इसमें मैंने लिखा नहीं है इसलिए कि आप लोग भी बोलें, आप लोग भी बोलें, ध्यान से सुने सेंटेंस को और बोलें, बोलने की प्रैक्टिस करें, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारे सेकेंड ग्रुप में आता है ऑट टू। ऑट टू भी चाहिए की मीनिंग देता है, लेकिन ये नैतिक होता है ना, जैसे हम लोग किसी को नैतिक बाध्यता का बोध कराने के लिए, जैसे आज्ञा का पालन करना चाहिए, जैसे ना हमें अपने माता पिता का कहना मानना चाहिए, तो यहाँ पे आपका शुड मस्ट नहीं यूज़ होगा, यहाँ पे आपका ऑट टू यूज़ होगा। हमें अपने माता पिता का कहना मानना चाहिए। We ought to obey our parents. We ought to obey our parents.
आपको दयालु होना चाहिए। You ought to be kind. You ought to be kind. तुम्हें ऐसा नहीं कहना चाहिए। ये नहीं का सेंटेंस हो जाएगा, वो निगेटिव, वो तुम्हें ऐसा नहीं कहना चाहिए, तब भी हम लोग कहेंगे you ought not to say. ये हम अभी आपको आगे बताएंगे। लोगों को निकल जाना चाहिए। लोगों को कहीं कोई फंसा होता है तो हम लोग कहते हैं ना, लोगों को निकल जाना चाहिए, तो क्या कहेंगे? People ought to left. People ought to left. देखिए, ऑट टू का यूज़ करने के लिए हमें, जैसे ऑट टू का प्रयोग हम लोग वैसे तो नैतिक या सामाजिक कर्तव्य के लिए करते हैं, जैसे हमारा कर्तव्य है हमें माता पिता की बातें माननी चाहिए, इसी अर्थ में हम लोग ऑट टू का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को अभी दोनों ग्रुप के sentences बनाने हैं, मतलब can, could, will be able to, should, must, ought to, इनका यूज़ करके मैंने स्ट्रक्चर लिखा हुआ है, उसी से आप लोग I, you, he, we, they use करके आप लोग sentences बनाने की कोशिश करिए और sentences को बोल बोल के प्रैक्टिस करिए। अभी आप लोग केवल अफर्मेटिव में बनाएंगे, निगेटिव इंट्रोगेटिव हम आगे बताएंगे। पहले हम लोग अभी ग्रुप थर्ड एंड फोर्थ कल कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो इंस्ट्रक्चर बहुत ज़रूरी होता है फ्रेंड्स। इंस्ट्रक्चर मैंने बनाए हैं, ये आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। इसमें बहुत मेहनत लगती है, लेकिन हम आपके लिए कुछ कर पाएँ मुझे बहुत अच्छा लगेगा। बस ये है, आप लोग भी उसी इंस्ट्रक्चर का फॉलो करके sentences बनाने की कोशिश करिए। और मुझे विश्वास है कि अब आप लोग इतने एबल हो गए होंगे कि आप लोग sentences बना सकें। ठीक है, तो आप लोगों को क्या करना है, he, she, it, you, they के यूज़ करके can, could, will be able to, should, must, ought to. Can means कर सकता है, could means कर सका, पाया, will be able to कर सकेगा, शुड चाहिए, सलाह देने के लिए या उपदेश देने के लिए, कोई कर्तव्य का बोध कराने के लिए। मस्ट, मस्ट को अवश्य करना चाहिए कि यूज़ में करेंगे, जहाँ पे हम जोरदार के बोलते हैं कि ये काम तुम्हें अवश्य करना चाहिए, तब हम मस्ट का यूज़ करेंगे। ऑट टू, ऑट टू का यूज़ करते हैं कहीं हम लोग सामाजिक या नैतिक कर्तव्य को पूरा करने के लिए, वहाँ पे हम लोग चाहिए के रूप में ऑट टू का यूज़ करते हैं। तो आशा करते हैं आप लोगों को इतना समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही बने रहिए, वीडियो पूरा देखिए, स्किप करके मत देखिए क्योंकि हम बीच बीच में आपको बताते रहते हैं। ठीक है, ओके, बाय, टेक केयर।